डियर फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास 8 की mathematics, जिसका पहला यूनिट है अप्रोक्सीमेशन एंड एस्टिमेशन। क्या? Approximation and estimation. Dear friends, पहले ये समझते हैं कि अप्रोक्सीमेशन एंड एस्टिमेशन किस चीज़ को कहते हैं। एस्टिमेशन कहते हैं rough calculation of value number. किसी भी वैल्यू का कोई भी नंबर वगैरह आपको दिया गया हो, मिकदार दी गई हो, आपको कहे कि रफ, जिस तरह हम कहते हैं कि तकरीबन, जैसे कहते हैं अप्रोक्सीमेशन, और इन दोनों का एक ही मतलब है। क्लोज टू एक्चुअल अप्रोक्सीमेशन का लफ्ज़ी माना है, ठीक है, not actual. जिस तरह हम कहते हैं कि किसी चीज़ की लंबाई करनी हो तो हम जो अंदाजे से कह देते कि ये तकरीबन इतनी होगी, तो सेम इसी तरह यहाँ पर ये आपके पास एक्चुअल तो नहीं होते, जब हम नाप लेते तो एक्चुअल के बराबर नहीं आती, ठीक है। अब एस्टिमेशन और अप्रोक्सीमेशन का फ़ायदा हमें क्या होता है? Most common and easiest method of approximation and estimation is rounding off. Rounding off के ज़रिए हम किसी भी चीज़ को अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं या एस्टिमेट कर सकते हैं, उसका एस्टिमेट हम लगा सकते हैं कि इतना हो सकता है या नहीं हो सकता। Making the complicated number much simpler. एक आपको कॉम्प्लिकेटेड नंबर दिया गया हो, लंबा सा नंबर दिया गया हो, ठीक है, उसको आसान बना के दे देता है आपको। Approximation error, difference between approximated and exact value. Approximated और एग्जैक्ट वैल्यू के दरमियान जो डिफरेंस होता है उसे आप अप्रोक्सीमेशन एरर कहते हैं कि जो हमने अप्रोक्सीमेशन की है एक एग्जैक्ट वैल्यू की, उसमें जो गलती आ रही है, ठीक है, वो आपके पास अप्रोक्सीमेशन एरर है। जिस तरह फॉर एग्जांपल आप लोगों के पास एक वैल्यू है 40.53, ये मास है, ठीक है, किसी भी चीज़ का मास है, शुगर का ले लें, जिस चीज़ के भी आप लेते हैं, ठीक है, ये आपके पास एग्जैक्ट वैल्यू है। अब जब आप क्या कहते हैं वेगिंग इंस्ट्रूमेंट जो है उसके ऊपर रखते हैं तो वो 0.1 पे जाता है, 0.1 से आगे नहीं जाता। जब 0.1 वो मेजर कर सकता है, 0.0 वो मेजर नहीं कर सकता, 0.1, तो हम 0.1 तक इसको राउंड ऑफ करते हैं और उसको लिखते हैं कि 40.5। तो ये अप्रॉक्सीमेशन आ गया। अब देखो एरर कितना आया है, इसको इससे माइनस कर लें तो हमारे पास जो एरर है अप्रॉक्सीमेशन एरर जिसे हम कहते हैं, तो वो 0.03। ये आपके पास जो इस वैल्यू और इस वैल्यू के दरमियान जो फ़र्क आ रही है इसको आप कहते हैं Approximation error. Significant figure कैसे कहते हैं dear friends? Accurate known digit, जो आप पहचान सको, ठीक है, जिसको जान सको, ऐसे नंबर्स को, ऐसे डिजिट्स को आप क्या कहते हैं? सिग्निफिकेंट फिगर्स कहते हैं। और ये आपको क्या बताते हैं? एक्यूरेसी। किसी भी मेजरमेंट, किसी भी कैलकुलेशन में आपको एक्यूरेसी बताता है कि वो कैलकुलेशन किस हद तक ठीक है। अब आपको किस तरह पता चलेगा कि कोई भी एक नंबर दिया गया हो उसमें कितनी आपके पास सिग्निफिकेंट फिगर्स है, सिग्निफिकेंट डिजिट्स मौजूद है। तो डियर फ्रेंड्स, पहली बात, all non zero digits are significant. जितने भी नॉन जीरो डिजिट्स है, जिस तरह ये एक नंबर है 1235.7, तो इसमें 1 2 3 4 5 कितने सिग्निफिकेंट फिगर है? 5। सेम इसी तरह आप दूसरा रूल देखिए, zero at the start of a number is never significant figure. जब आप किसी भी नंबर के स्टार्ट में ज़ीरो लगा लें, जिस तरह ये है, तो इसमें ये जो ज़ीरो है ये सिग्निफिकेंट नहीं है, यहाँ पर सिग्निफिकेंट सिर्फ एक फिगर है। इसके अलावा अगर आप इस तरह पॉइंट लगा लें 0.007, तो ये भी आपके पास सिग्निफिकेंट नहीं है। ओके, क्योंकि ये स्टार्ट में लगे, अगर इसके बाद लग जाए तो may be, may or may not वाला वो है, इसके भी रूल्स नीचे हैं। तो zero between non zero digits is significant. जब ज़ीरो इस तरह से आ जाए, फॉर एग्जांपल हम लिखते हैं e.g. 707 या 101, तो ये दो नॉन जीरो डिजिट के दरमियान आया हुआ है तो ये सिग्निफिकेंट है। इसमें भी 3 है और इसमें भी 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स है। Zero at the end of whole number is not a significant. अब होल नंबर कैसे कहते हैं dear students? 0 1 2 3 and so on, ये आपके पास होल नंबर है। कह रहा है कि अगर इस तरह आ जाए 21000, ठीक है। अब इसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर है? अब अगर आप देखें ये होल नंबर है, 1 क्या है आपके पास? होल नंबर है, तो इसके बाद जो ज़ीरो आते हैं ये आपके पास सिग्निफिकेंट फिगर नहीं है। तो इसमें आप लोगों के पास कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं? सिर्फ और सिर्फ 2, ज़हन में रखने, ठीक है। Zeros at the end of number after decimal point are significant. इसका क्या मतलब? लास्ट रूल है, ठीक है। अगर आपको इस तरह की रीडिंग दी जाए और कहा जाए कि इसमें सिग्निफिकेंट फिगर कितने होते हैं, तो डियर स्टूडेंट्स इसका हमने पढ़ लिया है कि होल नंबर किसी भी नंबर से पहले, किसी भी नंबर से पहले जो आपके पास ज़ीरो होते हैं वो सिग्निफिकेंट नहीं होते। जिस तरह ये रूल लिखा हुआ है कि ज़ीरो बिफोर या at the start of a number are not significant, कभी भी सिग्निफिकेंट नहीं हो सकते। तो एक तो 7 हमारे पास नॉन ज़ीरो डिजिट है वो सिग्निफिकेंट है, या हमने कहा कि जब आखिर में, देखिए आप आखिर में है ना, आफ्टर डेसिमल पॉइंट, तो डेसिमल पॉइंट के बाद किसी भी डिजिट के बाद जो ज़ीरो होते हैं, ठीक है, आखिर में वो आपके पास सिग्निफिकेंट होते हैं। तो इसमें आप लोगों के पास 1 2 3 3 significant figures हैं। अब राउंडिंग ऑफ आप किस तरह करेंगे, उसके लिए कौन कौन से रूल है। जब भी आप किसी भी स्पेशल नंबर को सिग्निफिकेंट डिजिट तक राउंड ऑफ करते हैं, देखो rounding off the specified number of significant digit, आपको एक बता सकते हैं, 2 3 4, जिस तरह भी आपको कहे कि इतने सिग्निफिकेंट डिजिट तक इसे राउंड ऑफ कीजिए तो आप करेंगे। अब किस तरह करेंगे, कौन कौन से रूल उसके लिए अप्लाई करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, पहला रूल ये है कि round down if next digit is less than 5। अब इसका क्या मतलब है डियर स्टूडेंट्स? का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल 1 2 3 4 7 5 3 8, बल्कि इस तरह नहीं, 2 यहाँ लिख लेते हैं 1, और आपको कहें कि इसे आप राउंड ऑफ कर ले 7 डिजिट तक, कितने, 7 सिग्निफिकेंट फिगर तक। तो हम इधर से गिनते हैं, ठीक है, काउंट करते हैं 1 2 3 4 5 6 7, यहाँ तक आपने राउंड ऑफ करना है। अब देखिए इस डिजिट से आगे वाला डिजिट जो है लेस देन 5 है, तो आपने इसी तरह लिखना है फिर 1 2 3 4 7 5 3, राउंड डाउन, मतलब इसी तरह आपने लिख लेना है। अगर अब दूसरा देखिए, round up if the next digit is greater or equal to 5, 5 से बड़ा हो या 5 के बराबर। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये डिजिट जो है इस तरह से आ जाए 1 2 3 4 5 7 3 5, तो फिर आप क्या करेंगे, इस पे आप 1 2 3 4 5 6 7, 7 सिग्निफिकेंट फिगर्स अगर आपसे कहें कि इसे राउंड अप करें तो आप किस तरह करेंगे, ये 7 डिजिट्स हैं, इससे अगला वाला देखेंगे कि वो 5 के बराबर है, 5 से बड़ा है। अगर 5 या 5 से बड़ा हो, इसकी जगह 6 अगर हो, ठीक है, ये 5 हो, 7 हो, 9 हो, जो भी हो, तो फिर आप इस 3 को चेंज कर लेते, इसको एक नंबर बढ़ा लेते हैं, तो ये आपके पास इस तरह से बन जाता है। Okay dear students, okay students, उम्मीद है कि यहाँ राउंडिंग ऑफ किस तरह से करते हैं, ठीक है, इसकी आपको समझ आई होगी। अब हम एक्सरसाइज की तरफ जाते हैं। ओके डियर फ्रेंड्स, अब exercise 1.1 की तरफ आते हैं, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है round the following whole numbers. फिर पहला क्वेश्चन ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है कि पहले क्वेश्चन में कहा है कि 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक आप लोगों ने जो मंदरजा ज़ैल नंबर दिए गए हैं, फॉलोइंग नंबर दिए गए हैं, होल नंबर, ठीक है, उसको आपने राउंड ऑफ करना है। तो जो पहला नंबर दिया गया 67245, मतलब 67,245 आपको एक नंबर दिया गया है और इसको आपने राउंड ऑफ करना है 3 significant figures. तो देखिए 1 2 3, हमने इस 2 तक इसको राउंड ऑफ करना है। जहन में आप लोगों ने रखना है कि 2 से आगे जो नंबर है ये 4, ये अगर 5 से कम है तो हम इसी तरह से 7 2 और इन दो की जगह हम 0 लिख लेंगे। अगर ये 5 से अबव होता, बड़ा होता, ग्रेटर होता या इक्वल होता तो फिर हम एक नंबर इसमें ज़्यादा करते। तो इसका आंसर क्या आएगा 6 7 2, क्योंकि 4 5 से कम है और 4 और 5 की जगह हम 0 लगा रहे हैं, तो ये आपके पास राउंड ऑफ हो गया है। अब कह रहे हैं कि 4 तक आप सिग्निफिकेंट फिगर्स, ये जो आपको नंबर दिया गया 4 सिग्निफिकेंट फिगर तक आप राउंड ऑफ कर लें। तो देखिए 1 2 3 4, अब जो 4 के बाद जो नंबर है, डिजिट है, वो 5 से अगर ग्रेटर हो तो आप ये जो 6 है इसको 1 नंबर के साथ ऐड कर लेंगे तो 7 हो जाएगी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अब इधर देखिए करते हैं 8 3 5, अब 6 के आगे जो डिजिट है ये 7 है, ग्रेटर देन 5 है, तो हम 6 में 1 ऐड कर लेंगे, 7 लिख लेंगे और इस 7 की जगह आप लोगों ने 0 डाल देना है, क्योंकि आपके पास लास्ट में किसी भी होल नंबर, किसी भी नंबर के लास्ट में जो 0 होते हैं, ठीक है, वो आपके पास सिग्निफिकेंट फिगर्स नहीं होते। इसके अलावा जो बाकी क्वेश्चन है वो आपको सॉल्व करके इस इधर ही लिखेंगे, पहले समझते हैं। अब तीसरा क्वेश्चन है आप लोगों के पास कि 5 सिग्निफिकेंट फिगर्स तक आप राउंड ऑफ कर ले इस नंबर को। तो 8 7 2 3 4 5 1 एक नंबर है, इसको आप लोगों ने 5 सिग्निफिकेंट फिगर्स तक राउंड ऑफ करना है। तो 1 2 3 4 5 यहाँ तक हमने राउंड ऑफ करना है। अब आगे देखिए 5, हमने कहा था कि लास्ट नंबर के लास्ट डिजिट के बाद जो नेक्स्ट डिजिट होता है अगर वो equal to or greater than 5, equal to or greater than 5 हो तो फिर आप 1 ऐड करते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 8 7 2 3, इसकी जगह 5 और 5 1 की जगह 0 0। तो ये आपके पास राउंड ऑफ हो गए हैं। अब decimal, round off the following decimal numbers to 3 significant figures, 4 significant figures and 5 significant figures. तो चलिए देखते हैं कि एक्सरसाइज में किस तरह के क्वेश्चन, किस तरह के नंबर्स दिए गए हैं जिसको हमने राउंड ऑफ करना है। तो पहला नंबर दिया गया है Dear students, 3 significant figure से इस डेसिमल नंबर को हमने क्या करना है, राउंड ऑफ करना है। तो 3 significant figure कौन से हो जाएंगे, 1 2 3, 1 2 3। तो देखिए 87 पॉइंट, अब तीसरा नंबर जो है 2 है, लेकिन उससे नेक्स्ट डिजिट अगर आप देख लें 5 है। हमने कहा था अगर 5 या 5 से ग्रेटर हो वो नंबर तो फिर हम 1 8 करते हैं तो 87.3 हो जाएगा, 87.3 हो जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन डेसिमल के हवाले से है, जिसको बुक में इधर दिया गया 4, 5 और 6 क्वेश्चन नंबर, ठीक है। 4 significant figures तक आपने राउंड ऑफ करना इन नंबरात को। इसमें आपके पास पहला नंबर दिया गया है 72.5623, ये एक नंबर है और कह रहा है कि 4 सिग्निफिकेंट फिगर तक आपने इसको राउंड ऑफ करना है, 1 2 3 4, यहाँ तक आपने राउंड ऑफ करना है। तो हम लिखते हैं 72.5। अब देखिए 6 के आगे जो नंबर है वो लेस देन 5 है, तो उसको आप इस और इधर आप हमने एक चीज़ छोड़ दी है, जहन में रखना है, इसके आपने 0 नहीं लगाने, क्योंकि इसके बाद अगर आप 0 लगाते हैं तो वो सिग्निफिकेंट फिगर्स में आते हैं, जैसे कि हमने पढ़ा था रूल्स में। तो 72.56 अपनी जगह पर आ जाएगा, 2 3 एस्टिमेट हो गए, ठीक है, राउंड ऑफ हो गए, अप्रॉक्सीमेट हो गए, ठीक है। अगर हम 2 3 की जगह यहाँ पर 0 लिखते हैं तो हमने कहा है कि डेसिमल के बाद किसी भी होल नंबर के बाद जो 0 होते हैं वो सिग्निफिकेंट फिगर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 5 significant figure तक आपने राउंड ऑफ करना है किसी भी नंबर को जो आपको एक्सरसाइज में दिए गए। पहला नंबर है 4.10987, ये आपके पास एक नंबर है, इसको हमने राउंड ऑफ करना है। 5 सिग्निफिकेंट फिगर्स, पहले देखिए 1 2 3 4 5, ये 5 सिग्निफिकेंट फिगर्स है, टोटल इसमें 6 है, तो हमने 5 तक इसको राउंड ऑफ करना है। तो देखिए 4.109, अब देखिए 8, लास्ट डिजिट क्या है, 8 है, लेकिन उससे अगला डिजिट जो है, नेक्स्ट डिजिट जो है वो 5 से ग्रेटर है, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, 9।
Now the solution of all other questions. Okay dear students, ये सोल्यूशन रहा बाकी क्वेश्चंस का जो 4 4 5 5 जो रह रहे थे हर क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन नंबर 1 के सारे पार्ट्स, क्वेश्चन नंबर 2 के सारे पार्ट्स, क्वेश्चन नंबर 3 के और क्वेश्चन नंबर 4 के, 5 के, इसी तरह 6 के, ठीक है। इसके रिमेनिंग क्वेश्चन इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो उस पर बनाएंगे, ठीक है, और वो सॉल्व करेंगे। और क्वेश्चन से गिवन डेटा किस तरह निकालते हैं ये भी आपको सिखाएंगे, ठीक है। जो वर्ड प्रॉब्लम्स इसमें दिए गए हैं exercise 1.1 में, उसका सोल्यूशन भी आपको करवाएंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। वस्सलाम।